हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रंजू और वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने किचन में। आज मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया से मिठाई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए ना तो आपको गैस चलाने की ज़रूरत है और ना ही घंटों तक मेहनत करने की ज़रूरत है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट और बहुत ही कम समय में बनने वाली मिठाई है। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मिठाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी Desiccated coconut ले लिया है। तो अब हम इसे एक बॉल में डाल देंगे। इसी के साथ अब हम इसमें Milk powder डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर तीन बड़ा चम्मच Milk powder डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसकी जगह पर मावा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बोला है कि हम इस मिठाई को बिना गैस चलाए हुए बनाकर तैयार करेंगे, इसलिए यहाँ पर हम मावा की जगह पर Milk powder का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर मैं दो बड़ा चम्मच Sugar powder डाल रही हूँ मीठा करने के लिए मिठाई को। तो डालकर एक बार मिला लेंगे और यहाँ पर Sugar powder आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम मिठाई को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए और साथ ही में बाइंडिंग के लिए मलाई का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं यहाँ पर तीन से चार चम्मच मलाई का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये वही मलाई है जो दूध के ऊपर जमती है, तो इसे हम तीन से चार चम्मच डालेंगे। लेकिन यहाँ अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप इसकी जगह पर दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मलाई डालकर एक बार हम इसे बहुत अच्छे से मिला लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर आप चाहे तो आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल सकते हैं, अगर आपको इलायची का टेस्ट पसंद है। तो मैं यहाँ पर इलायची पाउडर नहीं डाल रही हूँ। अब मैं ऊपर से थोड़ा सा Pista डाल रही हूँ, इससे मिठाई देखने में भी अच्छी लगेगी और साथ ही में खाने में भी अच्छी लगेगी। लेकिन यहाँ पर Pista डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो Pista डालकर एक बार फिर से इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे बहुत अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसके लड्डू बना लेंगे। आप चाहे तो इसे बर्फ़ी के शेप में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसके लड्डू बना रही हूँ। तो बस जैसा बड़ा छोटा आप लड्डू पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग लड्डू बना लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर एक लड्डू बनकर तैयार है। तो बस इसी तरह से हम बाकी के लड्डू भी बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारे कोकोनट लड्डू बनकर तैयार है। बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनने वाली मिठाई है जो सभी को बहुत पसंद आती है। तो आप भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी तरह से नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर बने रहिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching my video.